पहला क्वेश्चन है, which of the following statement is not true about development. विकास के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है, ये आपको बताना है। विकास क्या है? प्रोडक्ट है इंटरेक्शन का, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट के बीच में, है ना। इसी इंटरेक्शन क्या होता है, एक तो हम कह सकते हैं कि आपके बीच और एनवायरनमेंट के बीच जो इंटरेक्शन होता है उसको कह सकते हैं। आपके अंदर कुछ जेनेटिकली कुछ चीज़ें होती हैं जिनको हम वो स्टैटिक पार्ट होता है उसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं, और एनवायरनमेंट के साथ जब आप रिएक्शन करते हैं तो आपकी डेवलपमेंट होती है, इंटरेक्शन करते हैं तब, ठीक है, ये है इसका मतलब। Development follows an orderly sequence, मतलब एक ऑर्डर में होता है, है ना, कोई एक ऑर्डर होता है, ऐसा नहीं होता है कि यहाँ पर आ गए फिर से पीछे चले गए फिर वापस आ गए, ये नहीं होता। एक सीक्वेंस फॉलो होता है, एक ऑर्डर होता है प्रॉपर। फिर डेवलपमेंट is individualise process, तो भाई एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, है ना। हम कह सकते हैं कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं और हर किसी का एक तरीका अलग होता है विकास का, जो उनका मतलब पेस होगी उनकी वो उनके अकॉर्डिंग होगी, इंडिविजुअलाइज्ड होगी। या फिर डेवलपमेंट जो है स्पेसिफिक से जनरल की तरफ जाता है, विशिष्ट से सामान्य की ओर जाता है, ये बताना है, ठीक है। तो इसमें पूछा है कि जो नहीं है ट्रू, यानी कि जो ट्रू नहीं है, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, क्योंकि डेवलपमेंट जो है हमेशा जनरल टू स्पेसिफिक जाती है, ना कि स्पेसिफिक टू जनरल। पहले हम सामान्य चीजें सीखते हैं, उसी के बाद हम कुछ विशिष्ट चीजों की तरफ जाते हैं, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर डी। इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, children's thinking is grounded in concrete experiences, experiences and concepts rather than abstraction. मतलब कि यहाँ पर इस एज में, इस पर्टिकुलर स्टेज पे जो है बच्चे के जो मूर्त एक्सपीरियंस है, यानी कि उसके जो मूर्त अनुभव हैं, उन्हीं का बेसिकली यूज होता है, वो एब्स्ट्रैक्शन नहीं हो पाती है इस एज पर। तो ये आपको बताना है, ठीक है। कंक्रीट एक्सपीरियंस आप अगर देंगे तो उसकी थिंकिंग जो है ऑर्गेनाइज हो जाती है, मतलब ऑर्गेनाइज तरीके से सोचना शुरू कर देता है, लेकिन कंक्रीट एक्सपीरियंसेस के ही बेसिस पर। अगर आप एब्स्ट्रैक्शन पर जाएंगे तो वहां पे वो थिंकिंग को ऑर्गेनाइज नहीं कर पाता है। तो वो कौन सी स्टेज होती है, एज होती है, ये आपको बताना है, ठीक है। This is about the पियाजे theory of cognitive development. तो आपके पास चार ऑप्शन है, सात से ग्यारह, बारह से अडल्टहुड, अडल्टहुड तक, दो से सात साल या फिर बर्थ टू टू इयर्स, ठीक है। तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number A, seven to eleven. और इस स्टेज को हम पर्टिकुलरली कंक्रीट ऑपरेशन भी बोलते हैं। यहाँ पर एब्स्ट्रैक्शन नहीं आती है। एब्स्ट्रैक्शन कब स्टार्ट होती है? आपकी इलेवन प्लस में स्टार्ट होती है अकॉर्डिंग टू पियाजे, ठीक है, क्योंकि थ्योरी, थ्योरी जो है वो यही कहती है कि ग्यारह प्लस के बाद ही जो है बच्चा एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कर पाता है, उससे पहले वो नहीं कर पाता है। उससे पहले जो उसकी थिंकिंग होती है वो कंक्रीट एक्सपीरियंसेस यानी कि कंक्रीट चीजों से बंधी होती है। अगर आप सामने चीजें दिखाएंगे तभी वो उसको सीख सकता है। नेक्स्ट है, human development is the product of joint contribution of both. This is an easy question. तो बताइए, parent and teachers, sociological and cultural factors, या फिर हेरिडिटी एनवायरनमेंट, या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए विकास के कुछ मुद्दे होते हैं, उन मुद्दों में से एक मुद्दा होता है आपका हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट का, ठीक है। ये विकास का ही मुद्दा है एक तरह का कि भाई जो विकास है वो किसका प्रोडक्ट है। हम कहते हैं ना दोनों के बीच इंटरेक्शन है, हेरिडिटी का भी रोल होता है और एनवायरनमेंट का भी रोल होता है, तो दोनों का मिलकर रोल होता है डेवलपमेंट के प्रोसेस में, ठीक है। हम ये नहीं कह सकते कि फिफ्टी फिफ्टी होगा, सिक्सटी फोर्टी होगा, वो हर इंडिविजुअल पर डिफरेंस मतलब डिपेंड करेगा, ठीक है।
नेक्स्ट है, which of the following is not among the four determinants of intellectual growth stated by पियाजे। तो इनमें से कौन सा जो है, अ, इंटेलेक्चुअल ग्रोथ को जो है, अ, डिटर्मिनेंट नहीं है, मतलब अगर हम ये कहें तो निर्धारक तत्व नहीं है, ठीक है, रोल होता है बट निर्धारित नहीं होता कि भाई यही निर्धारित करेगा कि भाई बच्चे की डेवलपमेंट जो है इंटेलेक्चुअल ग्रोथ होगी कि नहीं होगी, तो ये आपको बताना है, ठीक है। तो बताओ क्या ऑप्शन होगा। यहाँ पर है सोशल ट्रांसमिशन, एक्सपीरियंस, इक्विलिब्रियम या फिर इक्विलिब्रेशन कह सकते हैं, संतुलन, संतुलीकरण हो जाए, संतुलनीकरण जो होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। ये पियाजे की बात हो रही है, तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number A, social transmission, ठीक है। हालांकि जो पियाजे हैं उन्होंने सो-, सोशल रोल को बिल्कुल नकारा नहीं था, लेकिन उन्होंने इसको निर्धारक तत्व नहीं माना था। उन्होंने कहा था कि जो पीयर इंटरेक्शन होता है that is very important for the children. Basically equilibration की, अ, प्रक्रिया जो होती है उसमें पीयर इंटरेक्शन का काफी रोल होता है, लेकिन एज ए सोसाइटी कुछ ट्रांसमिट करेगी बच्चों के अंदर, इस बात को नकारते थे। उनका कहना था कि बच्चे सोसाइटी से कुछ सीखते हैं, वो अपने अकॉर्डिंग सीखते हैं, ठीक है। अब बच्चे का अपना खुद का दिमाग है, वो खुद नॉलेज कंस्ट्रक्ट करेगा, लेकिन यहाँ पे सोसाइटी एक निर्धारक तत्व यहाँ पर नहीं हो सकती है। जबकि वाइगोत्स्की कहते थे कि सोसाइटी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है थ्रू कल्चरल टूल्स या language tools, psychological tools and language tools जिनकी बात करते थे वाइगोत्स्की, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपको पहले मैंने कराया था इससे पहले भी, जिसमें आपको डाउट भी था कि भाई पियाजे जो है लैंग्वेज डेवलपमेंट का कुछ था उसमें कि लैंग्वेज डेवलपमेंट जो है वो, अ, बच्चे की डेवलपमेंट में रोल प्ले करता है कि नहीं करता है, इस टाइप का क्वेश्चन था। तो देखो पियाजे जो है वो ईगोसेंट्रिक जो स्पीच होती है ना, अ, जो प्राइवेट स्पीच होती है, प्राइवेट स्पीच जो थी वाइगोत्स्की ने बहुत इंपॉर्टेंट बताया था, ठीक है। मैं फिर से इसलिए डिस्कस कर रही हूँ तो आपको कंफ्यूजन ना हो। प्राइवेट स्पीच के बारे में वाइगोत्स्की बात करते हैं और कहते हैं ये प्राइवेट स्पीच जो होती है बच्चे को गाइड करने में बहुत हेल्प करती है, ठीक है। लेकिन पियाजे कहते थे कि ये जो प्राइवेट स्पीच है ये बस इस चीज़ का उदाहरण है कि बच्चा जो है ईगोसेंट्रिज्म होता है उसके अंदर, वो केवल अपने पर्सपेक्टिव से सोच सकता है, दूसरों के पर्सपेक्टिव से नहीं सोच सकता है, इसलिए प्राइवेट स्पीच का कोई भी रोल नहीं होता है बच्चे की डेवलपमेंट में। और इसी प्राइवेट स्पीच को उन्होंने नाम दिया था कलेक्टिव मोनोलोग, ठीक है, कलेक्टिव मोनोलोग, ठीक है। तो ये भी चीज आपको याद रखनी है, ओके। आई होप कि क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है which of the following is a better strategy for teaching children with special needs. अगर आपको स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को पढ़ाना है तो इनमें से कौन सी जो है बेटर स्ट्रेटजी हो सकती है। डिस्कशन कराएंगे क्लास में, मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व करेंगे, डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे टीचर के द्वारा बच्चों को, अ, इंक्लूड करके, cooperative learning and peer tutoring करेंगे, या फिर एबिलिटी ग्रुपिंग करेंगे टीचिंग के लिए, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है आपको बहुत बार रिपीटेड मिलेंगे, है ना, मेरी वीडियोस में भी रिपीट मिल जाएगा क्योंकि हर एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। मैं जानबूझ के रिपीट नहीं करती हूँ, इस तरह का क्वेश्चन मैंने पहले कराया है, आई होप कि आप सही आंसर दे पाएंगे। देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। जो इंक्लूसिव एजुकेशन की पूरी धारणा है ना वो इसी पर बेस्ड है कि कोऑपरेटिव लर्निंग, पीयर ट्यूटरिंग, क्योंकि बच्चे को आप लाए क्यों हैं स्कूल में, आप इसीलिए लाए हैं कि वे दूसरे बच्चों के साथ सीख कर सीख सके। क्योंकि जो ऑल ओवर डेवलपमेंट की हम बात करते हैं ना, जब तक बच्चा सोशली और इमोशनली स्ट्रांग नहीं होगा उसकी डेवलपमेंट नहीं हो पाती है। और जब बच्चे अलग स्पेशल स्कूल्स में पढ़ते थे तो यही होता था कि सिर्फ उसी तरह के बच्चे हैं, मतलब एक क्लास में चार या पांच हैं, ठीक है, किसी को मोटर डिसेबिलिटी है, किसी को किसी तरह की डिसेबिलिटी है, तो बच्चे जो नॉर्मल बच्चे होते थे उनसे मिल ही नहीं पाते थे, है ना, और ना मिल पाएंगे ना सीख पाएंगे। उनको एक अलग स्कूल में आप रख रहे हैं जो कि उनकी दुनिया का पार्ट ही नहीं है। मेन दुनिया तो वही है ना जहां पर बच्चों को हर तरह के लोगों से डील करना पड़ेगा। इसलिए हमने कहा था कि नहीं, कोऑपरेटिव लर्निंग, पीयर ट्यूटरिंग जो है वो करानी है बच्चों को, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। सबसे बेस्ट इंक्लूसिव एजुकेशन में यही आंसर आता है, तो इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो यही आपको ऑप्शन लगाना है, ठीक है, मतलब इस तरह का अगर क्वेश्चन आता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ability of knowing the meaning of problems, weaknesses and gaps related to environment is a characteristic of, ठीक है, कि भाई समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों एवं वृत्तियों के प्रति सजगता विशेषता है कौन से बालकों की, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें गिफ्टेड चिल्ड्रन है, एवरेज चिल्ड्रन है, क्रिएटिव है और नन ऑफ देम। तो ये आपके सामने ऑप्शंस हैं, ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन को फिर इसका आंसर मुझे बताइए। तो देखो ये जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, अगर मैं ऑप्शंस को देखूं तो ऑप्शन नंबर सी होगा। क्यों? क्योंकि गिफ्टेड बच्चे जो होते हैं ना, बेसिकली इनका इंटेलेक्चुअल या कॉग्निटिव जो लेवल होता है ना उसमें ज़्यादा ये प्रभावी होते हैं। रट्टाफिकेशन में कॉन्सेप्ट बहुत जल्दी सीख जाते हैं ना, इन चीज़ों में दिक्कत नहीं आती। लेकिन इन बच्चों की जो थिंकिंग होती है वो कोवर्जेंट थिंकिंग होती है, कन्वर्जेंट थिंकिंग होती है, ठीक है। जब हम कन्वर्जेंट थिंकिंग और डाइवर्जेंट थिंकिंग की बात करते हैं तो दो तरह के कंसेप्ट आते हैं। तो कन्वर्जेंट थिंकिंग की बात हम बेसिकली गिफ्टेड चिल्ड्रन में करते हैं, लेकिन अगर हम बात करें डाइवर्जेंट थिंकिंग की, तो डाइवर्जेंट थिंकिंग में मतलब होता है कि आप एक ही प्रॉब्लम्स को अलग अलग नज़रियों से देख सकते हैं, उसके बारे में अलग अलग समाधान का पता लगा सकते हैं। तो ये जो एबिलिटी होती है ये क्रिएटिव बच्चों में होती है, जो क्रिएटिव होते हैं, ठीक है। तो क्रिएटिव बच्चे जो हैं अपनी कल्पना के माध्यम से ही ऐसी नई नई चीज़ें निकल कर आते हैं, वो प्रॉब्लम का मीनिंग अलग अलग तरीके से सीख सकते हैं, क्या गैप्स हो सकते हैं, क्या वीकनेस हो सकती है, इनका वो आराम से पता लगा सकते हैं, क्योंकि वो बहुत क्रिएटिव होते हैं। उनके सोचने की जो, समझने की जो शक्ति होती है वो फैली हुई होती है, ओके, कंसंट्रेटेड नहीं होती एक जगह पर, बल्कि वो फैली होती है। तो option number C is the right option, okay. तो ये होगा, मतलब थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है लेकिन मीनिंग वही है एक तरह से कहें तो, ओके। तो ये होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि एक college girl develop the habit of dropping the coat on the floor, मतलब एक कॉलेज आने वाली लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली है। मदर ने पूछा कि भाई get out of the room and hang up the coat on the peg, कि भाई जाओ तुम और कोट को मतलब वहीं पर टांगे जहां पर वो हैंगर्स वगैरह होते हैं ना, वहां पर टांगो। The girl enters house, keeps coat on, approaches closed, hang up the coat on the peg, it is an example of. भाई लड़की अगली बार घर में प्रवेश करती है, कोट को हाथ पर रखकर अलमारी की तरफ जाकर कोट को खूंटी पर टांग देती है, ठीक है। तो ये किस तरह का एग्जाम्पल है ये आपको मुझे बताना है। चेन लर्निंग है, स्टिमुलस रिस्पॉन्स लर्निंग है, कंसेप्ट लर्निंग है, या फिर ऑल ऑफ these है, तो ये आपको मुझे बताना है। तो देखिए स्टिमुलस रिस्पॉन्स लर्निंग क्या होती है, जब आप किसी स्टिमुलस को बार बार अपने सामने प्रेजेंट पाते हैं, उसके बाद जो रिस्पॉन्स आता है वो चीज़ की आपको हैबिट सी हो जाती है, आप बेसिकली समझ जाते हैं स्टिमुलस आएगा तो ये आपको रिस्पॉन्स करना है ना। क्लासिकल कंडीशनिंग की आप बात करते हैं यहाँ पर, ऑपरेंट कंडीशनिंग की। चेन लर्निंग में भी यही प्रक्रिया अपनाई जाती है, लेकिन एक अलग तरीके से। देखिए कंसेप्ट लर्निंग तो यहाँ पर होगा नहीं, ठीक है, ऑल ऑफ these भी यहाँ पर नहीं होगा। यहाँ पर कोई कंसेप्ट लर्न नहीं किया है, यहाँ पर ऑब्वियसली एक हैबिट सी बनी है, ठीक है, कि भाई ऐसे करना है, ऐसे करना है, ये आपको दिख गया फिर आपको ऐसे करना है। देखिए यहाँ पर हुआ क्या है, यहाँ पर चेन लर्निंग होगी। ओके, श्रृंखलागत अधिगम का उदाहरण है ये। इस चेन लर्निंग में स्टिमुलस रिस्पॉन्स लर्निंग भी इन्वॉल्व होती है। यहाँ पर आप पहले से कोई स्टिमुलस या रिस्पॉन्स जब आपने आ, मतलब देखा हुआ होता है, एक स्टिमुलस के प्रति एक रिस्पॉन्स है, वो आपकी एक तरह से हैबिट बन जाती है और आप ये स्किल जो है अपने अंदर ले आते हैं कि भाई आपको ऐसे करना है। देखो यहाँ पे हुआ क्या, एक जैसे कि तीन चार चीजें एक साथ जुड़ी हुई है, ठीक है। यहाँ पर बच्चे ने कोट मतलब कोट लेकर आई, उसने माँ ने उसको पहले बोला था कि आप कमरे से बाहर जाओ, कोट को खूंटी पर टांगो, तो लड़की वही चीज अप्लाई करनी है। उसने हाथ में कोट लिया, खूंटी पर टांगती है, फिर एंटर करती है, वो जो भी है एक चेन सी बन जाती है यहाँ पर, ठीक है। तो this is the example of chain learning. Okay, यहाँ पे स्टिमुलस रिस्पॉन्स लर्निंग केवल नहीं होगा, सिर्फ स्टिमुलस रिस्पॉन्स नहीं है, यहाँ पर एक चेन बन गई है जिसको उसको डेली रिपीट करना है। ओके, तो this is the example of chain learning and I think Gagne से रिलेटेड है, गैग्ने की जो लर्निंग uh, थी उस उससे रिलेटेड है ये chain learning. I am not sure about it, लेकिन चेन लर्निंग का मतलब यही होता है। और यहाँ पर ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर ए आएगा, ठीक है। इसको मैं अगली वीडियो में आपको और एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगी, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है extrinsic motivation may include plays, uh, praise and blame, uh, rivalry, rewards and punishment या फिर नॉलेज ऑफ रिजल्ट्स। जो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन होता है, दो तरह का मोटिवेशन होता है, एक तो होता है इंट्रिंसिक मोटिवेशन, एक होता है एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन। दो तरह का मोटिवेशन होता है, ये हमारे अंदर से आता है, जबकि ये हमारे बाहरी जो फैक्टर्स होते हैं ये वो हमें इन्फ्लुएंस करते हैं। बाहर से अगर कुछ फैक्टर्स आ रहे हैं तो हम ठीक है मोटिवेटेड हो जाएंगे, लेकिन इसमें हमें बाहरी फैक्टर्स की जरूरत नहीं होती है, हम अंदर से ही बहुत ज़्यादा अभिप्रेरित होते हैं। तो आपको इसका आंसर बताना है मुझे। तो आपको बताना है कि एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन में इनमें से कौन कौन सी चीजें आएंगी। चार ऑप्शन है, अब ये कॉम्बिनेशन बन गया ऑप्शंस में, तो आप बताइए क्या इसका आंसर होगा कि प्रेज एंड ब्लेम होगा, फर्स्ट एंड थर्ड होगा, प्रेज एंड ब्लेम, या फिर rewards and punishment, first second third होगा, या फिर ओनली सेकंड होगा, या फिर आपका ऑल ऑफ these होगा, ठीक है। तो देखो अगर कोई आपको प्रेज करता है या फिर आपको ब्लेम करता है तो ऑब्वियसली आप मोटिवेट या डिमोटिवेट तो होंगे ही, ठीक है। तो ये भी ठीक है, ये बाहर से ही आता है। राइवलरी भी बाहर से आती है, प्रतिद्वंदिता, जब आपको किसी से कंपटीशन करना है, बाहर कोई है आपको बिल्कुल पसंद नहीं है, आपको लगता है कि नहीं मुझे इससे आगे निकलना है, तो वो भी एक तरह का एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन है। रिवॉर्ड्स एंड पनिशमेंट तो एग्जाम्पल ही है एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन का। और नॉलेज ऑफ रिजल्ट, परिणाम का ज्ञान जो है, पर, परिणामों से भी प्रेरित होते हैं आप लोग, ठीक है। तो ये सारे ही फैक्टर्स आपके एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन के फैक्टर्स है। तो option number D is the correct option. Okay, next देख लेते हैं। A process in which an individual, sorry it's an individual, व्यक्ति learns new responses by observing the behaviour of another rather than through direct experiences is known as. मतलब एक ऐसी चीज जिसमें बच्चा जो है न्यू रिस्पॉन्स सीखता है दूसरों को ऑब्जर्व करके, मतलब through direct experience rather than through direct experience, मतलब खुद एक्सपीरियंस नहीं लेता लेकिन दूसरों के थ्रू सीखता है, दूसरे को वो एक्सपीरियंस मिला है तो उससे दूसरा बच्चा सीख गया। तो ये किसका एग्जाम्पल है ये आपको मुझे बताना है, ठीक है।
देखो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा क्वेश्चन क्लियर करना चाहूंगी। ये जो पार्ट है ये है सोशल लर्निंग का पार्ट, ठीक है। आप कहेंगे मैडम क्यों है experimental learning, incidental learning, conditioning क्यों नहीं है? ये चीज़ें नहीं है, ये बता देती हूँ। जो बैंडुरा की थ्योरी है आपने पढ़ी होगी, उसमें एक टर्म होती है वाइकेरियस लर्निंग, ठीक है। अब वाइकेरियस लर्निंग क्या होती है? ये सोशल लर्निंग का पार्ट है और ये टिपिकल एग्जांपल है वाइकेरियस लर्निंग का। इसमें क्या होता है कि ठीक है, आपकी क्लास में एक बच्चा आया, बच्चा लेट आया, टीचर ने उससे पूछा कि आप लेट क्यों आए हो, ठीक है। बच्चे ने कहा मैडम मैं तो ऐसे लेट हो गया था, टीचर ने दो थप्पड़ लगा दिए, ठीक है। अब दो बाकी जो बच्चे देख रहे हैं इस इंसिडेंट को, वो या तो इससे डर जाएंगे कि हाँ भाई टीचर ने इसको थप्पड़ लगाया तो हम भी ये नहीं करेंगे, मतलब उन्होंने दूसरे बच्चे को पनिशमेंट लेते हुए देखा लेट आने के लिए, तो वो शायद इस चीज को बिहेव, इस, इस रिस्पॉन्स को जो है या तो बिहेव, अ, मतलब करेंगे रिपीट या फिर नहीं करेंगे, वो डिपेंड करता है किस तरह का उनको ऑब्जर्वेशन मिली है, ठीक है, मतलब किस तरह की ऑब्जर्वेशन लर्निंग उन्होंने की है। तो this is the part of vicarious learning. तो ये जो वाइकेरियस लर्निंग हो रही है, होती है बैंडुरा के according, it is a part of social learning, जो इमिटेशन और हम दूसरों को ऑब्जर्व करके सीखते हैं, तो जो सोशल लर्निंग की बात है ये सारी, ठीक है। तो option number A is the correct option, इसमें कंफ्यूजन मत आपको नहीं होना चाहिए। मीन नेक्स्ट है the symptom of, uh, learning disability is, भाई लर्निंग डिसेबिलिटी का क्या इनमें से सिम्टम है ये आपको बताना है। टेंडेंसी टू एस्केप मतलब भागने की प्रवृत्ति, अ, अशांत हो जाना, ऊर्जावान या विध्वंसक हो जाना, डिसऑर्डर्स ऑफ अटेंशन मतलब अटेंशन ना दे पाना उसमें डिट-, वो हो जाना, या फिर लैक ऑफ मोटिवेशन या फिर आप में मोटिवेशन की कमी हो जाना, ठीक है। देखो भागना कोई लर्निंग डिसेबिलिटी से रिलेटेड नहीं है, रेस्टलेस, एनर्जेटिक और डिस्ट्रक्टिव, ये मूड स्विंग्स भी हो सकते हैं। डिसऑर्डर्स ऑफ अटेंशन, जब अटेंशन डेफिशिट डिसऑर्डर होता है ना, आपको एडीएचडी होता है प्रॉपर, वो attention deficit hyper, uh, activity disorder होता है ये, ठीक है। तो ये बेसिकली होता किससे है, ये डिसेबिलिटी है एक तरह की, ठीक है। मतलब अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो option number C is the correct option. चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, the personal factor which affects learning is और आर। जो भी पर्सनल फैक्टर है जो लर्निंग को अफेक्ट करता है, यानी कि व्यक्तिगत कारक है जो, ठीक है, mass media, peer group, teachers और मैचुरेशन एंड एज। तो आपको ये बताना है व्यक्तिगत कारण कौन सा है। हालांकि ये क्वेश्चन आसान है बट, uh, मैं वही है, मैं मिक्स रखती हूँ क्वेश्चंस, कभी आपका जो सेट होता है वो थोड़ा मुश्किल आ जाता है, कभी मॉडरेट होता है, कभी ईजी आ सकता है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, परिपक्वता एवं आयु, जो कि पर्सनल फैक्टर है, ठीक है। देखो मास मीडिया, पीयर ग्रुप और टीचर्स ये पर्सनल नहीं है, ठीक है, ये आपके सोसाइटी में आपके एनवायरनमेंट का फैक्टर आ जाता है। लेकिन अगर हम पर्सनल फैक्टर की बात करें तो मैचुरेशन और एज जो है आपकी अपनी पर्सनैलिटी से रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट है, a cricket player develops the skill of bowling but it does not affect his skill of batting, ठीक है। एक क्रिकेट प्लेयर है, उसने स्किल ऑफ बॉलिंग सीखी है, क्योंकि देखिए बॉलिंग बैटिंग सब एक स्किल है, इसमें आपकी फाइन मोटर स्किल्स का बहुत बड़ा हाथ होता है, fine motor skills and gross motor skills दोनों ही मिलके होती हैं। तो ये स्किल है बॉलिंग की, भाई उसने डेवलप कर ली है बॉलिंग की स्किल, लेकिन इस स्किल को सीखने के बाद उसकी बैटिंग की स्किल पर कोई डिफ-, असर नहीं पड़ा। सपोज ये ऑलराउंडर है, ऑलराउंडर बनने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा ये आपको बताना है। It is a positive transfer of learning, negative transfer of learning, zero transfer of learning या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए जब कोई चीज़, पहले की कोई चीज़ जो है अगर आपकी नई चीज़ को सीखने में मदद करती है तो उसको हम बोलते हैं पॉजिटिव ट्रांसफ़र। लेकिन जब कोई भी पुरानी चीज़ नई चीज़ को सीखने में हार्म करती है, यानी कि नुकसान पहुंचाती है, उसमें, अ, मतलब प्रॉब्लम्स खड़ी कर देती है, तो वो आपकी हो जाती है negative skill, sorry negative transfer of learning. लेकिन जब ना पॉजिटिव का असर है ना नेगेटिव का आंसर है, मतलब कुछ भी, अ, असर नहीं है किसी भी चीज़ का, कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, तो वो आपका होता है जीरो ट्रांसफर, कोई ट्रांसफर हुआ ही नहीं है लर्निंग का। बॉलिंग की स्किल्स और बैटिंग की स्किल्स बिल्कुल डिफरेंट है तो कोई असर नहीं पड़ा है, तो that means it is zero transfer of learning. I hope you understand. Next देखते हैं। नेक्स्ट है which of these statements best shows the mental health of a person. इनमें से कौन सी चीज दर्शाती है कि भाई बंदा जो है बिल्कुल स्वस्थ है, बिल्कुल एकदम हेल्दी है, ठीक है। तो full expression, harmonisation and goal direction, lack of mental disorder, भाई मेंटल डिसऑर्डर नहीं है उसको, या फ्री ऑफ पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, उसे कोई भी पर्सनैलिटी डिसऑर्डर नहीं है, या फिर ऑल ऑफ दीज, ये आपको बताना है, ठीक है। मेंटल हेल्थ की बात हो रही है यहाँ पर कि भाई उसका मानसिक स्वास्थ्य जो है वो सही है। तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। भाई पूर्ण तरह से फ्री फुल एक्सप्रेशन है उसके, बिल्कुल सिंपल क्लियर एक्सप्रेशन है, जो भी है वो सामने है। हार्मोनाइजेशन है यानी कि सबके साथ मिला जुला कर चलने वाला है। गोल डायरेक्शन है मतलब ये गोल सेट है और उस डायरेक्शन की तरफ जा रहा है आराम से, ठीक है, फ्रीली बिल्कुल मूव कर रहा है। तो ये है आपका बिल्कुल मेंटल हेल्थ जो है इस पर्सन की बहुत अच्छी है। सिर्फ मेंटल डिसऑर्डर नहीं है ये आपका एक पैरामीटर नहीं हो सकता, या फिर पर्सनैलिटी डिसऑर्डर नहीं है ये भी आपका एक पैरामीटर नहीं हो सकता है, ठीक है। मतलब ये फैक्टर्स नहीं आते हैं इस बीच में, ठीक है, ये इसकी वजह से ये हो सकता है, लेकिन ये फैक्टर्स इसके अंदर नहीं आएंगे कि भाई ठीक है मेंटल हेल्थ अच्छी है, ये नहीं होगा। तो option number A is the correct option. Next देखते हैं, Uh, though number of psychologists like Freud, Piaget explain personality development in terms of stages, but only Piaget talked of. देखिए वैसे बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने, जैसे फ्रायड हो गए या पियाजे हो गए, जिन्होंने पर्सनैलिटी डेवलपमेंट को, अ, समझाया है इन टर्म्स ऑफ स्टेजेस, ठीक है, बट ओनली पियाजे टॉक्ड ऑफ, मतलब सिर्फ पियाजे ने किस बारे में बात करी है ये आपको बताना है। Uh, development stages are which are determined by environment, ठीक है, ऐसी डेवलपमेंटल स्टेजेस की बात करी है जो एनवायरनमेंट के द्वारा निर्धारित की जाती हैं, ठीक है, या फिर restricted effects of stages to early infant experience only, या फिर भाई जो, अ, शैशवावस्था के अनुभव ही अधिक प्रभावित करते हैं, बाकी अवस्थाओं के सीमित प्रभाव होते हैं, मतलब सिर्फ अर्ली एक्सपीरियंसेस जो है वही ज़्यादा वो होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो cognitive transformation to explain stages, तो उन्होंने अपने जो संज्ञानात्मक बदलाव है उनकी कहानी बताई है अपने स्टेजेस को एक्सप्लेन करने में, या फिर नन ऑफ दीज, या फिर इनमें से कोई भी नहीं, ये आपको बताना है। तो देखो जो डेवलपमेंटल स्टेजेस तो पियाजे ने दी है, फॉर श्योर उन्होंने दी है चार स्टेजेस, लेकिन ये एनवायरनमेंट के द्वारा डिटरमाइंड नहीं है, भाई वातावरण का इसमें ज्यादा रोल नहीं होता है, ये पियाजे ने नहीं बोला है। और उसके बाद रेस्ट्रिक्टेड ये भी नहीं बोला है कि सिर्फ इन्फेंसी वाली स्टेज का ही असर पड़ता है, ये भी नहीं बोला है। नन ऑफ दिस तो होगा नहीं, यानी कि ये option number C is the right answer. Cognitive, uh, development की स्टेजेस हैं उनकी आप सभी को पता है, तो cognitive transformation to explain stages, तो ये है पियाजे की बेसिकली थ्योरी, ठीक है। तो option number C is the correct option. Next देख लेते हैं, Guilford has given the term convergent thinking as equivalent to. देखिए गिलफोर्ड जो है इनकी इंटेलिजेंस की थ्योरी है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। इंडिविजुअल डिफरेंस का पार्ट होता है इंटेलिजेंस, है ना। वैसे पर्टिकुलरली KVS सिलेबस में मेंशन नहीं है इंटेलिजेंस के बारे में, बट ठीक है, हमें एक दूसरे तरह के क्वेश्चंस भी कर लेने चाहिए। हो सकता है आप में से कुछ बच्चे टेट भी प्रिपेयर कर रहे हो, लेकिन बात यह है कि क्वेश्चन था इस सेट में, इस क्वेश्चन पेपर के सेट में, तो मैंने ले लिया। तो गिलफोर्ड ने कौन सी, क्योंकि इसमें एक तरह से कन्वर्जेंट थिंकिंग की बात है, तो इसलिए I thought कि आपको करना चाहिए क्वेश्चन। देखो Guilford has given the term convergent thinking. Convergent thinking क्या होती है? जब आपको पता है कि, कि आपने टीचर ने क्वेश्चन पूछा, ठीक है, कि भाई ठीक है सन कौन सी दिशा में जो है वो उगता है, अब वो होता है, जो भी है, तो ये कन्वर्जेंट क्वेश्चन है, इसमें सभी का आंसर जो है एक ही जगह पर आकर रुक जाएगा, ठीक है, दिस इज कन्वर्जेंट थिंकिंग। लेकिन अगर कहें हम एक ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछ लेते हैं, भाई 2050 में जो है लाइफ कैसी होगी, तो this is a question divergent thinking को एक तरह से बूस्टअप कर रहा है ये क्वेश्चन। तो इसमें हर इंसान की सोच जो होगी वो अलग अलग जाएगी अगर वो अपनी सोच का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन कुछ ऐसे लोग होंगे, टीचर ने बताया था कि 2050 के बाद ऐसा होगा, तो वो कहेंगे कि नहीं ऐसा ही होगा, तो वो कन्वर्जेंट थिंकिंग को फॉलो करेंगे। लेकिन डाइवर्जेंट थिंकिंग जो है तो वो, वो होती है, वो आपकी क्रिएटिविटी से होती है रिलेटेड, ठीक है, सृजनात्मकता से। लेकिन अगर हम कन्वर्जेंट थिंकिंग की बात करें तो ये आपकी इंटेलिजेंस बेस्ड होती है। ये मतलब यहाँ पे जितने भी स्टैंडर्डाइज टेस्टिंग होती है ना, ये सारे इंटेलिजेंस टेस्ट जो होते हैं, इन सबके कुछ सेट आंसर्स होते हैं और उन आंसर्स को आप अगर दे देते हैं तो वो आपका कन्वर्जेंट थिंकिंग का पार्ट है। और यही गिलफोर्ड ने कहा था। देखिए इन्होंने 1950 में जो है डाइवर्जेंट थिंकिंग की भी कल्पना की थी, जब जो क्रिएटिव लोग होते हैं उनके माइंड सेट को समझने के लिए। लेकिन उसके बाद इन्होंने एक और थिंकिंग का नाम बताया कि कन्वर्जेंट थिंकिंग भी होती है जो हम इंटेलिजेंस से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है, आप कितना याद करके लिख सकते हैं, this is called your intelligence. Okay, तो option number A is the right option. Next है which statement is not true about interest. भाई रुचियों के बारे में क्या कथन सही नहीं है, ध्यान से करना इस क्वेश्चन को क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है। Interest are innate and acquired. भाई रुचियां जन्मजात भी होती हैं और अर्जित भी की जाती हैं। Interest change with time, interest बदलते रहते हैं टाइम के साथ। Interest are not related to capacities and aptitude. Interest जो है कैपेसिटीज से और एप्टीट्यूड से रिलेटेड नहीं होते हैं, ठीक है। उसके बाद interest are not reflection of attraction and aversion in behaviour, या फिर रुचियां व्यवहार की आकर्षण और प्रकरण के प्रतिबिंब नहीं है। तो ध्यान से इस क्वेश्चन को समझो और आंसर दो। तो देखिए इंटरेस्ट इनेट भी हो सकते हैं, जन्मजात भी हो सकते हैं। कुछ चीज़ें आपको जन्म से ही बहुत पसंद चीज़ें होती हैं, मतलब कहते हैं ना हेरिडिटी का फैक्टर आ जाता है एक तरह से। और एक्वायर्ड भी होते हैं, आप एक्वायर भी करते हैं इंटरेस्ट को, है ना, समय के साथ साथ आपके सामने सिचुएशंस ऐसी आ जाती हैं, या फिर कोई चीज़ आपको लगातार आप देखते हैं, कभी उसमें इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है, कभी नहीं भी डेवलप होता, ठीक है। तो ये इनेट भी हो सकते हैं और एक्वायर्ड भी हो सकते हैं। उसके बाद ये चेंज हो मतलब बदलते हैं। ऑब्वियसली एक्वायर्ड की बात तभी आएगी ना जब आपका अभी इसमें इंटरेस्ट है, पर्यावरण आपका चेंज हुआ, आपकी सिचुएशन चेंज हो गई, आपको कुछ और किसी और चीज़ में इंटरेस्ट आ गया, तो इंटरेस्ट चेंज भी होते हैं टाइम के साथ।
अब इसमें कहा है interest are not related to capacities and aptitude, तो ये मुझे, अ, सही लग रहा है, ये गलत नहीं होगा, क्योंकि देखो कैपेसिटी हम क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, ये इंटरेस्ट बेस्ड नहीं होता है। सपोज मैं एक भारी सा पत्थर उठा के, या फिर हम जिम, जिम जाते हैं, हर किसी को जिम की मतलब इंटरेस्ट नहीं होता है, लेकिन कुछ लोग मजबूरी में जिम जाते हैं, कुछ लोग मजबूरी में डाइटिंग करते हैं पतले होने के लिए, ठीक है, फिर उनके अंदर कैपेसिटी के भी हाँ वो ये कर सकते हैं, तो वो इंटरेस्ट का पार्ट नहीं होता है, ठीक है। अगर एप्टीट्यूड की बात करें तो जैसे किसी में, अ, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए पर्टिकुलर एप्टीट्यूड होता है, मतलब उसके दिमाग इतना तेज होता है कि वो उस कैटेगरी के अंदर चला जाता है, ठीक है। किसी में डांसिंग स्किल्स बहुत होती हैं, कईयों में इंटरेस्ट होता है, लेकिन कईयों में कैपेसिटीज होती हैं, इतनी ज्यादा कैपेबिलिटीज होती हैं कि वो कर सकते हैं उस काम को। तो हमेशा इंटरेस्ट जो है वो रिलेटेड नहीं होता है एप्टीट्यूड और कैपेसिटीज से, तो ये भी नहीं होगा। अब डी क्यों होगा, is interest are not reflection of attraction and aversion. देखो क्या कहा है कि भाई वो रिफ्लेक्शन है ही नहीं, आपको क्या चीज अट्रैक्ट कर रही है, किस चीज से आप भाग रहे हैं, तो भाई ये रिफ्लेक्शन तो होता ही है। अगर आपको किसी चीज में इंटरेस्ट नहीं है तो ऑब्वियसली सपोज आप किसी इंसान को नहीं पसंद करते, आपको नहीं है उसमें इंटरेस्ट, तो आप उससे ऑब्वियसली डाइवर एवर्ज करें, कर जाएंगे ना, आपको उन, उनके साथ मिलना जुलना बातें करना पसंद नहीं होगा, आप नहीं करेंगे क्योंकि आपको इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन अगर आपको कोई इंसान बहुत अच्छा लग रहा है तो ऑब्वियसली आप अट्रैक्टेड हैं उसकी तरफ, तो उससे बात करने की कोशिश करेंगे, आपका इंटरेस्ट में बढ़ेगा, ठीक है। तो मतलब अट्रैक्शन और एवर्जन का कारण हो सकते हैं, मतलब आज द ये रिफ्लेक्शन है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। तो इसमें कहा है नहीं होते हैं, इसमें लिखा यह गया है कि they are not reflection of attraction aversion, जबकि ये रिफ्लेक्शन होते हैं कि आप किस चीज की तरफ अट्रैक्टेड हैं और किस चीज की तरफ आपको मतलब, अ, गुस्सा है या आपको अच्छा नहीं है, नापसंद है, आप एवर्सिव हैं उसकी तरफ, ठीक है। तो ये ऑप्शन, अ, डी ऑप्शन ठीक होगा क्योंकि ये ट्रू नहीं है, इसमें से नोट हटाना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो option number D is correct. Next देखते हैं द एटीट्यूड। अब देखो एटीट्यूड आ गया। अब एटीट्यूड जो होता है ना वो क्या होता है, जैसे मेरा है, मेरा पढ़ाई की तरफ कैसा एटीट्यूड है, मेरा इस पर्टिकुलर इंसान की तरफ एटीट्यूड कैसा है। अगर मैं इसके, मेरे को लगता है कि नहीं ये थोड़ा ठीक सा इंसान नहीं लग रहा है मुझे, तो मेरा एटीट्यूड क्या है, ठीक है। वो एक इमोशनल, अ, चीज़ है एटीट्यूड जो होती है। तो an emotionally tendency organise through experience to react positively और negatively towards a psychological object, या फिर एक कैरेक्टरिस्टिक है that is symptomatic to the individual's ability to acquire with some specified training, some knowledge और स्किल इन गिवन फील्ड। तो this is, uh, something related to aptitude. उसके बाद एक potential ability of an individual of specialised kind, नहीं ये नहीं होता है। Attitude is something related to your emotions, आपके इमोशंस क्या कह रहे हैं, आपने कोई चीज देखी, आपने कोई इंसान देखा, तो आपके एक्सपीरियंस कहते हैं कि इस तरह के इंसान जो है, अ, मतलब उसकी तरफ देखने का जो आपका नजरिया होता है ना, तो वो होता है आपका एटीट्यूड एक तरह से, ठीक है, कि आप उसकी तरफ नेगेटिवली सोचते हैं या आप पॉजिटिवली सोचते हैं, ठीक है। कई बार हो सकता है कि आपको, आप मतलब सोचते हैं नेगेटिव है लेकिन आप अच्छे से बात भी कर रहे हैं, लेकिन आपके मन में एक एटीट्यूड ऐसा है कि नहीं ठीक है ऊपर ऊपर से बात कर लेंगे बस चल जाएगा काम, ठीक है। तो ये आपका एटीट्यूड होता है। तो option number A is the correct option of this of this question, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट है in personality as well as intelligence heredity plays. तो भाई पर्सनैलिटी में इंटेलिजेंस और हेरिडिटी कैसा रोल प्ले करती है ये आपको बताना है। जो हमारी पर्सनैलिटी होती है, ह्यूमन पर्सनैलिटी की बात हो रही है, तो इंटेलिजेंस एज वेल इंटेलिजेंस और इंटेलिजेंस की भी बात हो रही है, तो यहाँ पर हेरिडिटी क्या रोल प्ले करती है ये आपको बताना है। तो देखो नाम मात्र की भूमिका महत्वपूर्ण है, अनप्रिडिक्टेबल है या फिर फैस्किनेटिंग है। तो देखो ये फैस्किनेटिंग तो होगा नहीं, अनप्रिडिक्टेबल भी नहीं कह सकते क्योंकि प्रिडिक्ट कर सकते हैं ह्यूमन पर्सनैलिटी को हम, है ना। आपका जो बिहेवियर रहता है, सपोज आप किसी के साथ तीन साल चार साल रह जाते हैं तो आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि बंदा इस सिचुएशन में क्या बिहेव करेगा, तो ये भी नहीं हो सकता। अब आता है नॉमिनल ग्रेट रोल, नाम मात्र की भूमिका तो नहीं होती है। हम कहते हैं ना कि हेरिडिटी प्लस एनवायरमेंट दोनों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो हम कह सकते हैं महत्वपूर्ण रोल होता है, ठीक है। मतलब इन ऑप्शन को अगर देखें तो option number B is the correct option. Next चलते हैं, which of the following is the store house of our unfulfilled desires. हमारी जो uh, पूरी नहीं हुई है डिजायर्स उनके लिए जो अन uh, मतलब स्टोर हाउस कह सकते हैं, ये क्या है? फ्रायड की थ्योरी से क्वेश्चन है डायरेक्ट, तो बताइए क्या है? इड है, ईगो है, सुपर ईगो है या फिर इड एंड ईगो है। तो आपने अगर फ्रायड की थ्योरी पढ़ी है तो आपको इतना पता ही होगा, नाइन्थ का option number A is the right option, ठीक है। तो ये जो प्लेजर प्रिंसिपल पर काम करता है, ठीक है। अगर हम सुपर ईगो की बात करें तो ये एक तरह से रियलिटी प्रिंसिपल पर काम करता है और सुपर ईगो जो है वो एक तरह से हमारा मोरालिटी के बेस पर काम करता है। तो इड जो है इसके अंदर बहुत सारी छुपी ऐसी डिजायर्स होती हैं, अनफुलफिल्ड होती है, जिनको वो कोशिश करता है पूरी करने की, तो ये होता है id. Okay, option number A is the correct option. Next देखते हैं, defence mechanism helps us a lot in dealing with, again Freud, ठीक है। डिफेंस मैकेनिज्म्स फ्रायड ने दिए थे, आपको पता ही है। तो ये क्या करते हैं, किस चीज़ में हेल्प करते हैं? हालांकि मैं ये क्वेश्चन जो है आपको करा चुकी हूँ आई थिंक डिफेंस मैकेनिज्म्स के एक दो, तो आप बताइए क्या होगा इसका आंसर टेंथ का। वॉयलेंस, स्ट्रेस, फैटिग, स्ट्रेंजर्स, ठीक है। तो क्या है? तो आपको पता है कि हमारे दिमाग में जब स्ट्रेस आता है तो हम उस स्ट्रेस को अवॉइड करने के लिए कहते हैं ना, हम पेन को अवॉइड करना चाहते हैं किसी तरीके से, तो उस पेन को अवॉइड करने के लिए, उस स्ट्रेस को अवॉइड करने के लिए हम कुछ डिफेंस मैकेनिज्म्स बना लेते हैं, हम रक्षा तंत्र बना लेते हैं और उसमें तरह तरह के होते हैं, रैशनलाइजेशन था, सब्लिमेशन था, बहुत सारे हैं जो फ्रायड ने दिए थे डिफेंस मैकेनिज्म्स। तो इसमें जो है आपका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि स्ट्रेस की बात हो रही है। स्ट्रेस को दूर करने के लिए जो है हम डिफेंस मैकेनिज्म डेवलप करते हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following will serve as a most satisfying defence mechanism for physically handicapped individual. तो मतलब जो शारीरिक निर्योग्यता वाले व्यक्ति हैं उनके लिए कौन सी जो रक्षा तंत्र प्रणाली है वो सबसे बेस्ट होगी। डिफेंस मैकेनिज्म जो है वो आपके फ्रायड ने दिए थे, ठीक है, फ्रायड ने या फ्रॉइड जो भी आप बोलते हैं, ठीक है। तो फ्रायड ने दिए थे, इनकी एक पूरी पर्सनालिटी की थ्योरी है, साइकोएनालिटिकल थ्योरी है। लेकिन इन्होंने कुछ डिफेंस मैकेनिज्म बताए थे कि जब हमारी ज़िंदगी में स्ट्रेस आता है ना, हम उसको अवॉइड करने के लिए कुछ ना कुछ डिफेंस मैकेनिज्म बना लेते हैं उस पेन को अवॉइड करने के लिए, है ना, ताकि हमें उसका डायरेक्ट सामना ना करना पड़े और हम एक तरह से कह सकते हैं ना, इनको ढाल बनाकर हम चलते हैं। तो ये डिफेंस मैकेनिज्म होते हैं। तो देखो आइडेंटिफिकेशन, रैशनलाइजेशन, फैंटेसी, तीन डिफेंस मैकेनिज्म दिए हुए हैं। तो आइडेंटिफिकेशन जब आप उससे रिलेट करके अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं वो होता है। तो यहाँ पर यह है कि भाई जो फिजिकली हैंडीकैप, अ, बच्चे हैं या फिर इंसान है वो किस तरह का ज़्यादा उनको सेटिस्फेक्शन मिलेगा, तो इसमें तो ऑब्वियसली नहीं मिलेगा आइडेंटिफिकेशन में। अब रैशनलाइजेशन की बात करें तो रैशनलाइजेशन में क्या होता है कि आपके सामने एक अनप्लीजेंट सिचुएशन है, आपको किसी ने नकार दिया, सपोज किसी बच्चे के टेस्ट में कम नंबर आए हैं और मतलब कम नंबर आए हैं क्योंकि उसने ऑब्वियसली पढ़ाई नहीं की है, या फिर आप भी कोई एग्जाम पास नहीं करते तो आपने पढ़ाई नहीं की है, लेकिन आप उस फीलिंग को दबाते हुए आप दूसरी फीलिंग उभर कर ले आते हैं कि नहीं मेरे कम नंबर इसलिए आए क्योंकि टीचर ने गलत पढ़ाया है या फिर टीचर ने अच्छे एफर्ट्स नहीं करे। तो मतलब आप मतलब बचना चाहते हैं क्योंकि आप उन चीज़ों से, तो आप दूसरे पर इल्जाम डाल देते हैं कि नहीं नहीं मैंने मेरा वजह से नहीं हुआ है ये, तो ये इन्होंने खराब पढ़ाया था ये हुआ है। तो ये रैशनलाइजेशन होता है। अब बात है फैंटेसी की, तो फैंटेसी का मतलब क्या होता है, जब आप कल्पनाएं करते हैं, डे ड्रीमिंग करते हैं कि हम ऐसा कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं, तो अपनी दबी हुई इच्छाओं के बारे में जब आप डे ड्रीमिंग करना, अ, करने लग जाते हैं, that is called fantasy. तो ऑब्वियसली जो फिजिकली हैंडीकैप, अ, बच्चे होंगे, इंसान होंगे, वो फैंटेसी में जिएंगे तो उनको ज़्यादा सेटिस्फाइड होंगे वो उस चीज़ के प्रति, ठीक है, कि हाँ भाई हम भी ये कर सकते हैं। तो option number C is the, uh, right option. Next है, uh, children's appreciation test, sorry children's apperception test was design for children between ages 3 to 10। तो भाई ये सी ए टी कैट बोलते हैं इसको बेसिकली, है ना, वो बड़े वाला कैट वाला एग्जाम मत सोचना। तो ये चिल्ड्रन एपरसेप्शन टेस्ट जो है ये 3 से 10 साल के बच्चों के लिए ऑर्गेनाइज किया जाता है और इसमें कार्ड्स यूज कर, करे जाते हैं। बेसिकली, अ, 10 कार्ड्स दिखाए जाते हैं बच्चे को और बच्चों को ये बोला जाता है कि आप इससे स्टोरी क्रिएट करो, कोई कहानी क्रिएट करो, ठीक है। तो यहाँ पर ये बताना है कि जो कार्ड्स होते हैं इसमें किसकी पिक्चर्स होती है ये आपको बतानी है। तो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स की होती है फॉर लिविंग ऑब्जेक्ट्स के लिए, लिविंग ऑब्जेक्ट्स के लिए आप, अ, नॉन लिविंग, अ, थिंग्स की पिक्चर्स होती है। तो सजीव, सजीव वस्तुओं के स्थान पर निर्जीव वस्तुओं की होती है, लोगों के स्थान पर एनिमल्स की होती है, या मेल्स के पुरुषों के स्थान पर महिलाओं की होती है, चिल्ड्रन के स्थान पर, अ, सॉरी वयस्क के स्थान पर बच्चों की होती है। तो ये बताना है। अगर आपने इसके बारे में पढ़ा है तो आपको आता होगा, नहीं पढ़ा तो ऑब्वियसली नहीं आएगा। तो देखो मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ, option number B is the right option. यहाँ पर जो 10 कार्ड्स दिखाए जाते हैं बच्चों को, 3 से 10 साल तक के बच्चों को, इन पर एनिमल्स की पिक्चर होती है और बच्चों को फिर एक स्टोरी क्रिएट की जाती है। अब देखो इसमें एनिमल्स की पिक्चर क्यों यूज की गई, इसीलिए यूज की गई ताकि जो 3 से 10 साल के बच्चे होते हैं ना, ये एनिमल्स की ड्राइंग और एनिमल्स से ज्यादा रिलेट कर पाते हैं। ये स्टोरीज पढ़ते हैं एनिमल्स की, बुक्स में भी एनिमल्स की स्टोरीज होती है, इनकी प्रो-, जो इनकी प्रिस्क्राइब टेक्स्ट बुक्स होती हैं उनमें भी वही होता है। तो एनिमल्स से बहुत कनेक्टेड फील करते हैं, इसलिए यहाँ पर एनिमल्स की पिक्चर दिखाई जाती है, ठीक है। तो ये आपका इसका आंसर होगा।
नेक्स्ट देखते हैं, in order to nurture creativity a teacher should take help of which of the following methods. तो भाई बच्चों के अंदर जो है आपको क्रिएटिविटी फोस्टर करनी है, दैट मीन्स कि आप इनोवेटिवनेस लेकर आना है, नयापन लेकर आना है, बच्चों की क्रिएटिविटी को बूस्ट अप करना है, तो आप क्या करेंगे? आप ब्रेनस्टॉर्मिंग यूज करेंगे, लेक्चर यूज करेंगे, ऑडियो विजुअल है, ऑल ऑफ दीज, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी कराया है, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए। ब्रेनस्टॉर्मिंग में हम क्या कहते हैं, आप कोई भी टॉपिक है, कोई भी चीज़ आपने मुद्दा दे दिया, आपने बच्चों को कहा है कि आपको इससे अब सोचना है, सोचो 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 और कुछ नया लेकर आओ, बेसिकली यही होता है ब्रेनस्टॉर्मिंग, ठीक है। तो इसमें आप रीजनिंग स्किल, अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, हर चीज़ का आप यूज़ करते हैं, एक तरह से हायर मेंटल जो एबिलिटीज़ होती हैं उनका यूज़ करते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग में। तो option number A is the correct option. Next देखते हैं, which of the following statement is incorrect. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है, ये आपको बताना है। तो देखो, need is an not a psychological stage of deprivation. मतलब डेप्रिवेशन क्या होता है, जब आप किसी चीज की आपके अंदर कमी होती है तो नीड जो है किसी साइकोलॉजिकल स्टेज पे जो कमी की जो धारणा है वो नहीं है नीड, एक तरह से कह, कह सकते हैं। आवश्यकता जो है वंचना की शारीरिक अवस्था नहीं है। Drive is a psychological consequence of a need, need and drive are parallel but not identical. Instincts are innate biological force. जो इंस्टिंक्ट्स होते हैं, मूल प्रवृत्तियां जो होती हैं वो बायोलॉजिकल फोर्स होती है। तो आपको बताना है कि इनकरेक्ट क्या है। तो देखो, इंस्टिंक्ट्स इनेट बायोलॉजिकल फोर्स होते हैं, बिल्कुल ठीक है। नीड और ड्राइव जो है पैरेलल चलते हैं लेकिन ऑब्वियसली एक नहीं होते हैं। Drive is psychological consequence of a need, बिल्कुल ठीक है भाई, नीड आती है फिर आपको ड्राइव आती है, मतलब नीड आपकी एक नीड है, उस नीड को फोर्स करती है आपकी ड्राइव, ठीक है। तो ये फॉलो करती है भाई, ड्राइव जो है ये फॉलो करती है नीड को, ठीक है। अब बात आती है ए की, तो ये कह रहा है कि कोई डेप्रिवेशन नहीं होता, तब वो जो नीड होती है वो कोई साइकोलॉजिकल स्टेज ऑफ डेप्रिवेशन नहीं है। बिल्कुल भाई, नीड है यानी जरूरत है, दैट मीन्स कि आपके पास कुछ कमी है, किसी चीज की कमी है, इमोशनली सोशली जिस तरह से भी हो सकता है। तो नीड जो है इज नॉट, ये is a psychological stage of deprivation, ठीक है। नीड एक साइकोलॉजिकल स्टेज है डेप्रिवेशन की, यानी कि कुछ कमी है तभी तो नीड उभर कर आई है ना, अगर कमी ना होती तो फिर नीड की जरूरत ही नहीं होती। तो जरूरत तो होती तभी है जब आपको लगता है कि कुछ कमी है, तभी तो आप जरूरत महसूस करते हैं। नेक्स्ट है, right to education act 2009 specifies the minimum number of working hours per week for the teachers. तो ये मैंने आपको लास्ट में बताया था, तो option number B is the correct option, 45 hours is the correct option, ठीक है। ये रिपीट हो गया क्वेश्चन, कोई बात नहीं, आपको अब लर्न हो गया होगा अच्छे से। नेक्स्ट है, right to education act 2009 states that a teacher shall perform which of the following duties. तो टीचर क्या ड्यूटीज निभाएगा ये बताना है। रेगुलरिटी रखेगा, पंचुअलिटी रखेगा, अटेंडिंग स्कूल, कंप्लीट करेगा करिकुलम को और कंडक्ट भी कराएगा स्कूल में, और कंप्लीट करेगा सारे करिकुलम को एक स्पेसिफाइड टाइम में, या ऑल ऑफ दीज, ये बताना है, ठीक है।
तो देखो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। क्यों होगा ऑप्शन नंबर डी? देखो जब हम टेंथ की बात करते हैं, जब हम ट्वेल्थ की बात करते हैं, नाइन्थ की बात करते हैं, इलेवेंथ की बात करते हैं, तो यहाँ पर सिलेबस का कंसेप्ट आता ही है, करिकुलम आपको करवा-, करवाना ही है। इवन प्राइमरी में भी एक सेट क्राइटेरिया है कि आपको इतने दिन में इतना कम काम करवाना होता है, ठीक है, ये ये एक्टिविटीज़ करानी होती है, साल भर का एक पूरा कैलेंडर होता है, वो कंप्लीट कराना ही होता है। तो ये भी होगा, ये भी होगा, रेगुलरिटी और पंचुअलिटी तो आपको रखनी ही है, ठीक है। तो option number D is the correct option, confusion नहीं रहना चाहिए भाई। नेक्स्ट है national curriculum framework 2005 suggest some activities to promote peace education. अब एनसीएफ 2005 जो है वो पीस एजुकेशन की भी बात करता है, तो which one of the following is enlisted in the curriculum framework. तो इनमें से कौन सा जो है करिकुलम फ्रेमवर्क में एनलिस्टेड है, मतलब दिया गया है, कुछ एक होगा जो मतलब दिया गया है, तो वो आपको बताना है क्या दिया गया है। Organise programs to promote an attitude of respect and responsibility towards women, Uh, teach moral education, teach peace, edu-, peace education as a separate subject, integrate peace education in the curriculum, या फिर आप इंटीग्रेट करें पीस एजुकेशन को करिकुलम में। तो देखो अगर आपने एनसीएफ को अच्छे से पढ़ा है तो आपको आएगा, अगर अच्छे से नहीं पढ़ा है, सिर्फ गो थ्रू ऐसे ही नॉर्मली जस्ट गो थ्रू हुए हैं तो भी आपको क्वेश्चन नहीं आएगा। मतलब मैं यही बोल रही हूँ, option number A is the correct option, बाकी स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है। जब आप एनसीएफ, अ, पढ़ेंगे ना, एनसीएफ का पेज नंबर, इंग्लिश वर्जन बता रही हूँ, पेज नंबर 62 देखना, एनसीएफ का पेज नंबर 62, अ, इंग्लिश वर्जन की बात कर रही हूँ, हिंदी मीडियम वालों का नहीं पता मुझे पेज कौन सा है। तो उसमें ना कुछ एक बॉक्स बना हुआ है ऐसे, और उसमें लिखा है सजेशंस फॉर पीस एक्टिविटीज। तो उसमें कुछ एक्टिविटीज दी हुई हैं, 5 या 6 एक्टिविटीज हैं, वो देख लेना। उनमें से एक एक्टिविटीज ये दी, ये दी हुई है, organise programs to promote an attitude of respect and responsibility towards, uh, women. एक है शायद सेलिब्रेट करो culture and religious diversity India schools में, ठीक है। तो इस तरह की कुछ चीजें हैं, आप देख लेना एक बार। पेज नंबर 62 एनसीएफ का मैंने बता दिया आपको, वहां से क्वेश्चन बनाएंगे। ओके, तो option number A is the correct option. Next देख लेते हैं, national curriculum framework talks of major shift. देखो नेशनल एनसीएफ 2005 एक मेजर शिफ्ट की बात करता है कि एक आपको, अ, मुख्य रूप से ये चीज करनी है कि आपको शिफ्ट करना है, कहाँ से कहाँ तक ये, अ, बताना है, कैसे करना है, मतलब ज्ञान स्थायी है और वह दिया जाता है, इससे आपको इस तरफ जाना है कि ज्ञान का विकास होता है और उसकी संरचना की जाती है। या फिर शैक्षिक केंद्र से आपको विषय केंद्रित होना है, मतलब एजुकेशनल फोकस से आपको डिसिप्लिनरी फोकस करना है, यानी कि, अ, विषयों पर केंद्रित करना है, ना कि सिर्फ एजुकेशनल फोकस रखना है। लर्नर सेंट्रिक से टीचर सेंट्रिक पे जाना है, नन ऑफ दिस। देखो ये तो हो ही नहीं सकता, ये भी नहीं होगा। अब बात आती है ए और बी की, तो बी भी नहीं होगा, option number A is the right option. भाई एनसीएफ कहता है कि नॉलेज जो है वो ऐसी नहीं है जिसको सिर्फ दे सकते हैं और जो फिक्स है, नहीं, नॉलेज जो है वो अपने आप इवॉल्व की जाती है और उसको क्रिएट किया जाता है। ये हमें बच्चों को सिखाना है। जो हम प्रैग्मेटिज्म की बात करते हैं ना, जॉन डीवी की बात करते हैं कि कोई भी चीज़ जो है वो परमानेंट नहीं है, वो फिक्स्ड नहीं है, तो एनसीएफ भी यही बात करता है कि नॉलेज है वो फिक्स्ड नहीं है, बल्कि उसको आपको इवॉल्व करना है, कंस्ट्रक्ट करना है, और ये काम बच्चे खुद करेंगे, बस आपको एज अ फैसिलिटेटर जो है रोल प्ले करना है अपना बच्चों की जिंदगी में एज अ टीचर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the objective of action research. तो एक्शन रिसर्च के बारे में मैंने आपको शायद लास्ट वीडियो में बताया था, तो बताइए इसका क्या आंसर होगा। गेन न्यू नॉलेज, नई नॉलेज के लिए की जाती है। Science of behaviour in educational situation में, modify the educational practice in school and classroom, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो मैंने पहले भी आपको एक्सप्लेन किया था काफी अच्छे से कि एक्शन रिसर्च जो है हम डे टू डे लाइफ में करते हैं, अपने डे टू डे लाइफ की समस्याएँ जो हमारे सामने आ रही हैं एक छोटी सी रिसर्च उस पर करते हैं और अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि modify the educational practice in school and classroom, ताकि आपको जो भी समस्याएँ आ रही हैं आप उसको मॉडिफाई करके एक नया सोल्यूशन जो है उसके लिए लेकर आए। तो इसलिए होती है एजुकेशन एक्शन रिसर्च, ठीक है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपका, in the national curriculum framework 2005 under the heading examination reforms, ठीक है, ये एक पर्टिकुलर एरिया है एग्जामिनेशन रिफॉर्म्स का। Which of the following reform have has been suggested, तो कौन सी सजेस्ट की गई है एनसीएफ में पर्टिकुलरली ये बताना है आपको। ओपन बुक एग्जाम्स के लिए बोला गया है, सीसी के लिए बोला गया है, ग्रुप वर्क इवेल्युएशन के लिए बोला है, या फिर ऑल ऑफ दीज, ठीक है। तो एक भी ऑप्शन ठीक हो सकता है या फिर सारे भी ठीक हो सकते हैं। तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number D, open book exams के लिए बोला गया है, सीसीई के लिए बोला गया है और ग्रुप वर्क इवैल्यूएशन भी बोला गया है कि आप ग्रुप में काम कराएँ और उसको इवैल्यूएट करें, जैसे कि आपने प्रोजेक्ट दे दिया, आपने असाइनमेंट दे दिया, तो ये चीज़ें भी इसमें बात की गई है, ठीक है। तो गाइस क्वेश्चन है out of the following which activity और area may not be considered as co scholastic aspect of learner, ठीक है, यानी कि जो हम कह सकते हैं जो सह विद्यालय या फिर सह शैक्षिक पक्ष के अंतर्गत नहीं गिना जा सकता है। देखो एक तो होता है स्कॉलास्टिक एरिया और एक होता है को स्कॉलास्टिक एरिया। आई होप कि आप सभी लोग अवेयर होंगे इन टर्म्स के साथ, अगर नहीं अवेयर हैं तो आंसर जब मैं बताऊँगी तब अवेयर करवा दूँगी आपको, ठीक है। तो चलो अभी आप अपने आप को टेस्ट करो थोड़ा सा, मतलब देखते हैं आप लोग कितने आंसर कर पाते हैं। तो इनमें से कौन सा को स्कॉलास्टिक एरिया नहीं है ये आपको बताना है अगर लर्नर के एस्पेक्ट से देखा जाए। Social skills, attitudes and values, creative skill या फिर करिकुलर सब्जेक्ट्स, ठीक है। तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। देखिए एक होता है स्कॉलास्टिक एरिया। स्कॉलास्टिक एरिया का मतलब होता है जो आपके विभिन्न विषय होते हैं, जो बेसिकली जो स्कूल ट्रेडिशनल अप्रोच है ना जो स्कूल्स की, कि भाई ठीक है सब्जेक्ट्स पढ़ना है, कुछ लिखना है, कुछ किताबों को पढ़ना है, कुछ सब्जेक्ट्स पे कंसंट्रेट करना है, आर्ट साइंस हो गया आपका, ठीक है, उसके बाद एसएसटी हो गया, मैथ्स हो गया, ये सब आपके स्कॉलास्टिक एरियाज में आते हैं, जहाँ पर बेसिकली आप पेन पेपर टेस्ट के थ्रू जो है अपनी लर्निंग करते हैं, मतलब एग्जामिनेशन आपका होता है इस तरह से, ठीक है। लेकिन हम को स्कॉलास्टिक की बात करते हैं तो या फिर को करिकुलर एक्टिविटीज की बात करते हैं, जो मतलब अगर आपके विषयों से हटकर देखा जाए तो वो चीज़ें आपकी किस में आती हैं, को स्कॉलास्टिक एरियाज में आती हैं। जैसे कि आप अगर डांस कर रहे हैं, म्यूजिक खेल रहे हैं, या फिर गेम्स, सॉरी म्यूजिक में इंटरेस्ट है आपको, या फिर आप गेम्स कर रहे हैं, या फिर आप स्टोरीज सुना रहे हैं, है ना, ये सारी चीज़ जो है आपकी को स्कॉलास्टिक में आती है। कोई भी आपकी एक्टिविटी हो रही है, सपोज आपका कोई भी क्विज हुआ है, ठीक है, क्विज मीन्स जैसे कि आप नॉर्मल एक्टिविटी, ग्रुप एक्टिविटी, वो सब आपका को स्कॉलास्टिक एरियाज में आता आ जाता है, क्योंकि जब आप ग्रुप एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं तो बेसिकली आपकी और भी बहुत सारी स्किल्स चेक की जाती हैं उसमें।
तो सोशल स्किल्स भी आती हैं, आपका एटीट्यूड और आपकी वैल्यूज भी उसके अंदर आती हैं। क्रिएटिव स्किल्स में आप कुछ भी क्रिएट करते हैं, किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं, singing competition, dancing competition, games का कंपटीशन, तो वो सब कुछ आपका को स्कॉलास्टिक में आता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो करिकुलर सब्जेक्ट है ये आपका स्कॉलास्टिक सब्जेक्ट है, स्कॉलास्टिक एरिया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Out of the following which is not related with cognition, कौन सा संज्ञान से रिलेटेड नहीं है ये आपको बताना है। ये आसान क्वेश्चन है, बताइए फटाफट से। परसेप्शन है, थिंकिंग है, वॉकिंग है या कंसेप्ट फॉर्मेशन है। जब हम संज्ञान की बात करते हैं तो यहाँ पर बेसिकली आपकी मेंटल एबिलिटीज से बात होती है। जब आपके दिमागी तौर पर जो है आप जो चीज़ें करते हैं, आपका दिमाग जो है वो क्या-क्या परसीव करता है, क्या-क्या थिंक करता है, कौन-कौन से कंसेप्ट जो है आपके डेवलप होते हैं दिमाग में, वो सब आपकी कॉग्निशन का पार्ट है। लेकिन walking is not a part of cognition, ठीक है, this is related to something, uh, physical activity. तो option number C is the, uh, right option. Next देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, student learns new concept such as carnivorous animals. Carnivorous animals कौन से होते हैं आप सभी को पता है, ठीक है, जिसको हम मांसाहारी भी कह सकते हैं। मांसाहारी, अ, एनिमल्स के बारे में सीख रहा है, लेकिन उसको, अ, किस बेसिस पर सिखाया जा रहा है, मतलब किस बेसिस पर वो सीख रहा है, उसने कुछ एग्जाम्पल्स, अ, सुने हैं या फिर देखे हैं, टाइगर हो गया, डॉग हो गया, लायन हो गया, लेपर्ड हो गया, इन एग्जाम्पल्स के थ्रू उसको सिखाया गया है, ठीक है, कि भाई ये सारे क्या होते हैं, कार्निवोरस एनिमल्स होते हैं, ठीक है, मांसाहारी हैं, दूसरे पशुओं का मांस खाते हैं। तो ये कौन सी लर्निंग हो रही है यहाँ पर, ये आपको मुझे बताना है, ठीक है। This is quite difficult question I would say, क्योंकि थोड़ा मतलब अगर आप लोगों ने सुनी है ये लाइन, ये लर्निंग के टाइप्स जो हैं, तो आप आराम से इसका आंसर कर पाएंगे। अगर नहीं सुनी है, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सीख लेंगे। तो चलिए बताइए क्या आंसर होगा। कॉम्बिनेशनल लर्निंग है, सब ऑर्डिनेट है, कोरिलेटिव है, सब और या फिर सुपर ऑर्डिनेट है, ठीक है, तो ये ऑप्शन है। तो देखिए जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा इसका correct option option number D, superordinate learning, ठीक है। देखो अब सुपर ऑर्डिनेट लर्निंग क्या होती है, जब आप किसी कंसेप्ट की समझ जो है उस कंसेप्ट से रिलेटेड एग्जाम्पल्स के थ्रू बनाते हैं, जब आप समझ बनाते हैं, आप अपना कंसेप्ट फॉर्म करते हैं on the basis of the particular examples of that particular concept, तो वो आपकी क्या हो जाती है, सुपर ऑर्डिनेट लर्निंग कहलाती है, ठीक है। मतलब ये पर्टिकुलर इसकी डेफिनेशन का हम कह सकते हैं पार्ट। तो देखो यहाँ पर कंसेप्ट क्या है, कार्निवोरस एनिमल्स, लेकिन वो पहले एग्जाम्पल्स के थ्रू सीखता है। टाइगर क्या खाता है, ये खाता है, डॉग क्या खाता है, ये सब खाता है, लायन क्या खाता है, ये भी खाता है, ठीक है, तो ये खाता है। उसके बाद आप कंसेप्ट पर आएंगे कि ठीक है ये सारे ये चीज खाते हैं, ये दूसरे पशुओं का मांस खाते हैं, आपने जिस निकाले और आपने समझा दिया कि ये कार्निवोरस एनिमल्स होते हैं। ओके, तो option number D is the correct option. Next देखते हैं, Children's understanding that their gender will not change even if they adopt the behavior, dress or hairstyles of the gender. This type of children's understanding is known as what?
ठीक है, देखो बच्चों की जो समझ होती है कि भाई ठीक है, आप अगर बालों का स्टाइल भी चेंज कर लेते हैं, आप लंबे बाल रखते हैं, सपोज लड़का है, लड़का पहले सोचते हैं बच्चे कि भाई ठीक है अगर मैं लंबे बाल रख लूंगा तो मैं लड़की बन जाऊंगा, मतलब ये धारणाएं होती है शुरुआती तौर पे जब शुरू शुरू के एज के बच्चे होते हैं, लेकिन धीरे धीरे बच्चों में ये चीज़ बिल्कुल परमानेंट हो जाती है कि ठीक है हमारा जेंडर हमारे कपड़ों से बालों से नहीं इफेक्ट करता है, हम जो है वही रहेंगे, हम मेल हैं तो हम मेल ही रहेंगे, हम फीमेल हैं तो फीमेल ही रहेंगे। तो इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं ये आपको बताना है। I think ये क्वेश्चन मैंने आपको बहुत पहले जब जेंडर के क्वेश्चंस कराई थी मैंने कराया था, अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखी है तो आप इसको कर पाएंगे। तो गाइज जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number C, gender constancy. देखो हिंदी में मुझे नहीं पता इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, एक बार देख लेना, ठीक है, समता होता है कि क्या होता है। आ, जो ओरिजिनल पेपर से जहां से मैंने क्वेश्चन लिया है वहां पे बता देती हूँ, उसमें वर्ड था consistency, consistency that is a wrong word, ठीक है, ये होता है जेंडर कॉन्स्टेंसी, ठीक है। तो देखो जेंडर कॉन्स्टेंसी क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ। जब बच्चे के दिमाग में धारणा बिल्कुल परमानेंट हो जाती है, फिक्स हो जाती है, एक बेटर वर्ड होगा फिक्स, अब फिक्स हो गया है, ठीक है, आप अगर मेल हैं तो आप मेल ही रहेंगे, अगर आप फीमेल हैं तो आप फीमेल ही रहेंगी, आपके बालों से आपकी ड्रेस से आपका जेंडर चेंज नहीं होगा। जब ये धारणा बच्चों के दिमाग में फिक्स हो जाती है तो ये एक टर्म बोली जाती है जिसको हम बोलते हैं जेंडर कॉन्स्टेंसी। तो, अ, C is the right option. Okay, अगर नहीं पता थी तो अब आप, I think आपको पता चल गई होगी। नेक्स्ट है which is the, uh, what is the age group of late childhood stage. तो लेट चाइल्डहुड स्टेज की एज क्या होती है ये आपको बताना है। लेट चाइल्डहुड है, ठीक है, एक तो अर्ली चाइल्डहुड होता है, एक होता है लेट चाइल्डहुड, तो बताइए फटाफट। वैसे ये वेरी करता है, हर किताब में थोड़ा एक आध साल का जो है डिफरेंस आ जाता है, फिर भी आपको जनरल टर्म ऑप्शन में से देख के निकाल लेना है कि हाँ भाई ठीक है ये लेट चाइल्डहुड है, ठीक है। देखिए option number B is the correct option, ठीक है, छः से बारह, वैसे कई किताबों में आपको जो है सात साल तक भी मिलेगा या तीन से सात साल तक प्री चाइल्डहुड मिलता है, उसके बाद आपका, अ, लेट चाइल्डहुड मिलता है। और वैसे भी इलेवन, अ, या फिर ट्वेल्व ईयर से जो है आपका एक तरह से कह सकते हैं प्री एडोलेसेंस कह सकते हैं, या फिर हम कहते हैं कि एडोलेसेंस ईयर भी जो है स्टार्ट हो जाता है एक तरह से, ठीक है, बारह तेरह से जब भी है। लेकिन मतलब ये है कि बुक टू बुक डिफर करता है, लेकिन अगर आप यहाँ के ऑप्शंस को देखेंगे तो option number B is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, assessment of all round development of the child's personality is known as, uh, which type of evaluation, ठीक है। मतलब अगर हम बात करें कि विद्यार्थी के व्यक्तित्व का जो समग्र विकास होता है इसका आकलन आपको कर, करना है तो ये क्या होता है इसको बताना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन है, कॉम्प्रिहेंसिव है, ए और बी दोनों होंगे या नीदर ए और नॉर बी, ठीक है, या फिर ना तो ए है ना बी है, ठीक है। तो ये भी आसान क्वेश्चन है, बताइए फटाफट आंसर। मैं चाहती हूँ आप लोग करें इसका आंसर क्योंकि ये सी सी ई से रिलेटेड है, ठीक है, जो हमारा असेसमेंट का पार्ट है।
तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। कुछ लोगों ने ऑप्शन नंबर सी लगाया होगा जो कि गलत है, ठीक है। क्यों गलत है बता देती हूँ। जो सीसी में हमारी दो टर्म्स है ना, एक सी कहता है कंटिन्यूअस होगी, एक सी, एक सी कहता है कॉम्प्रिहेंसिव होगी। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब है कि आप सिर्फ एक एस्पेक्ट को ना देखते हुए डेवलपमेंट के सारे एस्पेक्ट को देखिए। आपको सिर्फ उसका एकेडमिक्स नहीं जांचना है, आपको सिर्फ उसकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट नहीं चाहिए, आपको उसकी सोशल भी डेवलपमेंट चाहिए, इमोशनल भी चाहिए, मॉरल डेवलपमेंट भी चाहिए। तो that is the word comprehensive for all round development, ठीक है। कॉन्टिन्यूअस का मतलब है कि जो असेसमेंट और इवैल्यूएशन आप बच्चों का करेंगे वो लगातार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने साल के शुरू में कर लिया फिर साल के एंड में कर रहे हो, है ना, बीच का गैप गया गायब। तो जब भी तो हमारा एफ ए आया था कि फॉर्मेटिव असेसमेंट करो, डायग्नोस्टिक, डायग्नोस्टिक टीचिंग करो, तो यानी कि असेसमेंट या इवैल्यूएशन है वो कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, वो ब्रेक नहीं आना चाहिए उसमें, ठीक है। और यहाँ पर ऑल राउंड डेवलपमेंट की बात है, इसीलिए option number B is the correct option. यहाँ पर कई बच्चों ने ये गलती की होगी कि उन्होंने सी लगा दिया होगा, मतलब काफी बच्चे कर सकते हैं, ऐसी गड़बड़ की होगी कई बच्चों ने, ठीक है। तो क्लियर कर दिया है मैंने। नेक्स्ट है अकॉर्डिंग टू ब्रोन फ्रेन ब्रेनर्स, मैं, मेरे को इसका नाम हमेशा ही कंफ्यूज करता है, बहुत बड़ा नाम है। इनकी इकोलॉजिकल थ्योरी है, आप सभी को पता होगा, आई थिंक अवेयर होंगे सभी लोग, ठीक है। तो लॉज और जो कस्टम्स होते हैं वो किस उसमें सिस्टम में आते हैं, है ना, इनके माइक्रो, मीजो, मैक्रो, एक्सो, ये सारे सिस्टम्स इनकी थ्योरी के हैं। इकोलॉजिकल सिस्टम ऑफ थ्योरी जो दी थी इन्होंने, बेसिकली सोशलाइजेशन से रिलेटेड है। तो आप बताइए क्या इसका आंसर होगा, माइक्रो सिस्टम का पार्ट है, मैक्रो का है, मीजो का है या फिर एक्सो का है, तो ये बताना है। तो देखिए ये जो लॉज कस्टम्स होते हैं, सोशल कल्चरल वैल्यूज जो होती हैं, ये सारे इनके मैक्रो सिस्टम में आते हैं, ठीक है। तो option number B is the correct option. Micro तो सबसे अंदर वाला होता है, जो बिल्कुल छोटा सा इमीडिएट जो एनवायरनमेंट होता है वो माइक्रो में आता है। ओके, तो option number B is the right option. I hope कि ये भी आसान क्वेश्चन था, आप लोगों ने कर दिया होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। Uh, who was the propounder of NDI motivation formula? This is difficult question, I would say difficult question, क्योंकि ये मुझे भी बड़ा डिफिकल्ट लगता है, मुझे भी नहीं आता सच कहूँ तो आपको। तो भाई ये मैं आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन अच्छा था, देखो आंसर की के हिसाब से देखे तो हिलगार्ड है, और जितना मैंने इस क्वेश्चन को सर्च किया मुझे हिलगार्ड ही ऑप्शन मिला इसका, ठीक है। ये डायरेक्ट बता रही हूँ आप लोगों को। ये एनडीआई मोटिवेशन फॉर्मूला, देखो मैंने तो एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेंसी जो वाला, वाला फॉर्मूला है, जो बेसिकली रूम्स की थ्योरी है, और ये सारी थ्योरीज मैंने पढ़ी हुई हैं। रूम्स की थ्योरी पढ़ी है, मैस्लो की भी पढ़ी है, Blair and Jones is a new name but इन्होंने भी मोटिवेशन की ही थ्योरी दी है, मैकडूगल की भी थ्योरी है, ठीक है। तो सारी मोटिवेशन की थ्योरी दी हुई है इन लोगों ने, लेकिन ये पर्टिकुलर एनडीआई फॉर्मूला मोटिवेशन का क्या है ये मुझे भी नहीं पता है। मतलब एनडीआई शायद वही फॉर्मूला है जो मैं सोच रही हूँ, जो एक्सपेक्टेंसी वाला फॉर्मूला होता है, ठीक है। लेकिन इसका प्रोपाउंडर कौन होगा मेन, इसका मुझे एग्जैक्ट आंसर कहीं नहीं मिला गाइस। सो मैं आप सबको एक टास्क दे रही हूँ आज, ठीक है, कि आप लोगों को ये मुझे बताना है, ढूंढ कर अपनी अपनी तरफ से सब सर्च करेंगे ताकि मिलके हम ये पता लगा सके कि एनडीआई मोटिवेशन फॉर्मूला किसने दिया था।
ठीक है, वैसे मुझे जितना पता चला है भाई ये हिलगार्ड ने दिया था, ठीक है, और आप लोग एक बार चेक जरूर कर लेना, क्योंकि इसीलिए डिफिकल्ट बोला क्योंकि मैंने भी इसके बारे में सीरियसली मैंने नहीं पढ़ा है। जो मैं आपको है ना झूठ बोलने की बात ही नहीं है, नहीं पढ़ा तो नहीं पढ़ा भाई, मैंने कभी पढ़ा ही नहीं एनडीआई मोटिवेशन फॉर्मूला। तो प्लीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि सब अपने लेवल पर इसको सर्च करेंगे और नेक्स्ट जब वीडियो आएगी तो उसमें कमेंट कर देना नीचे कि मैडम एनडीआई, या फिर इसी वीडियो में कमेंट कर देना, मैं देख लूंगी, ठीक है, एनडीआई मोटिवेशन फॉर्मूला। वैसे मुझे जहां तक मिला आंसर बी मिला है, आप लोग एक बार सर्च करना है ना, और मुझे बताना भी कौन सा फॉर्मूला है ये, तो I hope कि आप लोग सर्च करेंगे इसको। नेक्स्ट है, out of the following which alternative shows characteristic of concrete operational given by Jean पियाजे। ठीक है भाई, जीन पियाजे ने अपनी जो थ्योरी दी थी चार स्टेजेस की बात करते थे, ठीक है, तो ये जो कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज है इसके बारे में बताना है कि कौन सी जो कैरेक्टरिस्टिक है वो इस पे सही बैठती है स्टेज की कैरेक्टरिस्टिक्स पर। तो पहला है कि development of ideas of cause effect relationship and object permanence in children, ठीक है। नेक्स्ट है कि बच्चा जो है अंडरस्टैंडिंग गेन करेगा कंजर्वेशन की और लॉजिकल थॉट्स जो है वो इमर्ज हो जाते हैं, ठीक है, वो स्टार्ट हो जाते हैं एक तरह से। The they begin sorry they they begin to represent the world symbolically, या फिर सिंबॉलिक सिंबल्स के रूप में वर्ल्ड को रिप्रेजेंट करना स्टार्ट कर देते हैं, या फिर becomes capable of creating several forms of logical thought, या फिर कई तरह के तार्किक विचारों के बनाने में सक्षम होते हैं। Very good question I would say. तो बताइए, है ना, थ्योरीज अगर अच्छे से पढ़िए तो बता देंगे। देखो अब थोड़ा एलिमिनेट करते हैं ऑब्जेक्ट्स को, इनको थोड़ी ऑप्शंस को, ठीक है। वैसे तो मुझे तो एग्जैक्ट आंसर देखते आ गया था, लेकिन आप लोगों को भी I hope कि आ गया होगा। ये जो ऑब्जेक्ट परमानेंस है this is related to sensory motor zero to two first stage से, तो ये भी नहीं होगा। अब उसके बाद आता है they begin the they begins to represent the world symbolically, this is the characteristic of second stage that is pre operational, जहां पे बच्चा सिंबल्स का यूज करना स्टार्ट कर देता है। सपोज एक स्टिक को उसने बेलन बना लिया, उसी स्टिक को उसने अपनी छड़ी बना लिया, हाथ की दादा की छड़ी बना लिया, उसी एक सिंबल से वो चीजें जो है रिप्रेजेंट करता रहता है अपनी लाइफ में, ठीक है। तो सिंबल्स का यूज करना स्टार्ट कर देता है प्री ऑपरेशनल में, तो ये भी नहीं होगा। अब बात है capable of creating several forms of logical thought. अब यहाँ पर लॉजिकल थॉट जो कह रहा है कि विभिन्न तरह के लॉजिकल थॉट्स की बात कर रहा है, तो इतना बच्चा अवेयर नहीं होता, ये कहीं ना कहीं आपका फॉर्मल ऑपरेशन में चला जाता है जब एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग जो है डेवलप हो जाती है। तो हम कह सकते हैं इन ऑप्शंस के according option number B is the correct option, क्योंकि मैं आपको बता देती हूँ क्यों। जो ये कंजर्वेशन होती है ना, conservation this is the important part of concrete operational stage. इस स्टेज का जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कंजर्वेशन, संरक्षण, जहां बच्चा ये समझ लेता है कि अगर आप किसी चीज को कितना भी उल्टा सीधा कर दो, अगर चीज उतनी है ना, उसमें आपने कुछ जोड़ा है ना उसमें घटाया है, आपने तोड़ मरोड़ के उसको चेंज किया है, तो वो चीज उतनी ही रहेगी। वो ग्लास वाला एग्जाम्पल इसी कंजर्वेशन का पार्ट आता है, जिसमें हम कहते हैं ना कि अगर हम इस ग्लास से जो है ट्रांसफर करते हैं कटोरी में पानी, है ना, तो ग्लास से जितना पानी हमने डाला उतना ही तो कटोरी में है ना, कोई चेंज नहीं हुआ है, भले ग्लास बड़ा है कटोरी छोटी है, क्योंकि बच्चा जो है एक एस्पेक्ट पर कंसंट्रेट नहीं करता है, बहुत सारे एस्पेक्ट्स को देखता है।
तो वो यहाँ पर कंक्रीट ऑपरेशन में ये चीज सीख जाता है, कंजर्व करना सीख जाता है। जबकि प्री ऑपरेशन वाला बच्चा क्या करता है, कंजर्व नहीं कर पाता है। वो कहेगा नहीं भाई पानी कम हो गया क्योंकि कटोरी छोटी है, वो नहीं देखेगा कटोरी बहुत चौड़ी भी है, लेकिन वो बस ग्लास की हाइट पर फोकस करेगा। तो जो कंक्रीट ऑपरेशन चाइल्ड होता है उसमें कंजर्वेशन आ जाती है और ये लॉजिकल थॉट की निशानी होती है ना, लॉजिक, लॉजिकल थॉट्स जो होते हैं वो आ जाते हैं, इमर्ज हो जाते हैं बच्चे में। लेकिन ये कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स के साथ ही रिलेटेड होते हैं, यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग डेवलप नहीं होती है, ठीक है। हालांकि यहाँ पे एब्स्ट्रैक्शन की बात की नहीं है, लेकिन कंजर्वेशन वर्ड आ गया तो आप समझ लीजिए ये कंक्रीट ऑपरेशन का पार्ट है। तो option number B is the correct option, ठीक है। काफी एक्सप्लेन कर दिया है मैंने पियाजे। नेक्स्ट है out of the following which is not the other name of childhood. भाई चाइल्डहुड जो स्टेज होती है हमारी डेवलपमेंट की, उसका इनमें से कौन सा नाम और नहीं है, ध्यान से देखना एक बार, ध्यान से समझना क्वेश्चन को, फिर अटेम्प्ट करना। पहला है elementary school age, smart age, pre gang age और गैंग एज, ठीक है। तो बताइए क्या आंसर होगा। देखिए एलिमेंट्री स्कूल एज तो होती है, बच्चा जाने लग जाता है। पिछले एक क्वेश्चन में देखा ना हमने, चाइल्डहुड, लेट चाइल्डहुड ये होता है, अर्ली चाइल्डहुड भी होता है यहाँ पे, ठीक है। चाइल्डहुड में तो दोनों ही आ जाएंगे खैर, लेकिन अब यहाँ पे चाइल्डहुड है तो आप लेट चाइल्डहुड ही मानकर चलिए, क्योंकि अर्ली चाइल्डहुड बहुत थोड़ा सा पीरियड होता है। चाइल्डहुड बेसिकली यही होता है आपका six to, six to eleven years का बेसिकली चाइल्डहुड की स्टेज होती है। तो एलिमेंट्री स्कूल तो होती है, एलिमेंट्री स्कूल में जाते हैं बच्चे, है ना। अब देखो स्मार्ट एज स्फूर्ति अवस्था होती है, ये मुझे यहाँ से ज्यादा ना समझ के हिंदी से ज्यादा समझ में आया कि स्फूर्ति अवस्था भी बोलते हैं इसको, क्योंकि ये जो स्मार्ट एज में क्या होता है ना, बच्चे में बहुत एनर्जी होती है, ठीक है, एनर्जी होती है पाँच छः सात आठ साल के, वो खेल में इतना इन्वॉल्व होते हैं, फिजिकल एक्टिविटीज में बहुत इन्वॉल्व होते हैं, तो ऑब्वियसली एनर्जी होगी। अब बात आती है गैंग एज या फिर pre gang age. Gang age का मतलब है कि उनकी छोटी छोटी टोलियां बन जाती हैं बच्चों की, क्योंकि बच्चे का सोशलाइजेशन बहुत ज्यादा होता है। पहले वो सिर्फ परिवार तक सीमित होता है, लेकिन यहाँ पर उसका जो सोशल एनवायरनमेंट होता है थोड़ा एक्सपेंड हो जाता है और बच्चे अपना पीयर्स के साथ जो है इंटरेक्ट करना, उनके साथ खेलना स्टार्ट कर देता है, तो टोलियां बन जाती है छोटी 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 छोटी। आप देखते हैं लंच में तीन चार बच्चे अलग बैठते हैं, चार पांच बच्चे अलग बैठते हैं, तो this is the stage of gang age. तो प्री गैंग नहीं होगा, सीधी सी बात है, अगर गैंग होगा तो प्री गैंग नहीं होगा। प्री गैंग हम बेसिकली कह सकते हैं जो अर्ली चाइल्डहुड होती है वो प्री गैंग स्टेज होती है, लेकिन यहाँ पे चाइल्डहुड लिखा है तो मुझे लगता है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पर लेट चाइल्डहुड होना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा कम क्वेश्चन में हल्की सी गड़बड़ मुझे ये लगती है कि इन्होंने क्लैरिफाई नहीं किया कि कौन सा चाइल्डहुड है, लेकिन अगर आप इन चार ऑप्शंस को देखेंगे तो आप आराम से एलिमिनेट कर सकते हैं ऑप्शन नंबर सी को, ठीक है, कि यही डायरेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। सो।